उपराश्पती हामिद अंसारी ने कल नील नदी के उदुम पर राश्पता महात्मा गांधी को पिश्पांजली अर्पित की जहाँ 1948 में उनकी अस्थियों का एक हिस्सा प्रभावित किया गया था। उनने कहा कि राश्पता भारत और अफ्रीका के बीच की सबसे मजबूत कड़ियों में से एक हैं। यूगांडा पहुचे उपराश्पती अंसारी ने जिन्जा में महात्मा की प्रतिमा को पिश्पांजली अर्पित करने के बाद पौधा भी लगाया। जिन्जा यूगांडा में भारतिय समुधाय का ही केंद्र है।